दोस्तों लैप्टिक्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ नासर और मेरे पास ये एक बोर्ड आया हुआ है आसूस का जिसका कि पार्ट नमबर आप यहां देख सकते हैं एक्स 553 में और बोर्ड देखने में तो काफी फ्रेश लग रहा है लेकिन यहां पर चार्जिंग आइसी वगरा है चेंज लग रही है अभी मैं आपको क्लूज अपर करके दिखा दूँगा तो इसमें प्रावलम क्या है तो देखिए मैं जैसा कि आप लोगों को हमेशा बता देखिए जा सकती है ठेक है अंदास क्या लगा सकते है कि जैसे अगर माली जिब मैं इसे को वैपाई यह और आ नहीं हो रहा है बहुत सारी दिकत हो सकती है, तो अन्दास नहीं कर सकते हैं, तो अभी मैं power supply को on करूंगा, ठीक है, तो power supply को आप देखेंगे, on किया, तो ये देखें कितना load ले रहा है, तो जाहिर सी बात है कि कुछ ने कुछ, या तो on हो रहा है, या शॉट है, दो मैं से एक ही बात होगी जब ज्यादा load ले रहा होता है, तो हम कहते हैं कि बाई, ये इतना तो नहीं होना चाहिए, अगर पार बड़े दावू, तो on होना चाहिए, बट आसूस में, जैसे सीवाँ सेल नहीं हो, या RTC अगर डिरेक्ट नहीं करे, तो ऐसे में हम देखते हैं, कि ये, ये जो है, ये इस तरफ तो नहीं हो रहा है, हाँ, यहां पर हलका सा 3-5 मुझे गरम लग रहा है, गलॉप्स के बाद भी मुझे इतला सा फील हो रहा है, यहां पर गरम है, तो 3-5 में क्या चीज़ है प्रॉल्लम, तो बोर्ट देख लिए आपने, मुझे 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 अप्सद था, कि जो यह मुवाइल से मैं कैप्चर कर रहा हूँ, कि ताके मैं आपको दिखा पहूँ कि यह बोर्ट कुन सा, और कॉमनली यह बहुत ज्यादा आता है, रिपेर होने के लिए, तो यह सेलरान और डॉल कोर में होता है, और कॉमन सी प्रॉलम ही यह, इस तरह की प्रॉलम आती है, तो चलिए, अब मैं माइक्रोष को पर जूम करता हूँ, और पूरा चीज में आपको दिखाता हूँ, तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यही X553MA का मोडल है, और मैंने आपको कंडिशन देखाया, और पावर सप्लाय देखाया, कि क्या लोड ले अब ही मैं यह आपको बता रहा था कि यहाँ पर यह चार्जिंग ऐसी चेंज की भी है, और थोड़ा सा कार्बन मुझे यहाँ पर लग रहा है, बैटरी के एरिया के पास, यह जो ग्रीन ग्रीन आपको दीख रहा न, यह ग्रीनिश जो है, यह हो सकता है कि कुछ प्रावलम का रीजन हो, तो अभी जो हमने पावर डाला, तो यह जो लोड उठा रहा है, 170, 175, 180 के करीब, यह क्यों एतना लोड उठा रहा है, इसकी जानकरी हमें चाहिए, तो से पहले, यह 35 की IC है, और कौन सी है, तो यह यूपी की कोई IC है, यह जो यूपी की IC होती है, यह यूपी क 58, 590, 5890, ऐसा ही कुछ नंबर है, तो यहां पर जला भी लग रहा है, पहराल जो भी है, तो हम यहां पर चेक करेंगे, इसका 14 और 15 नंबर पिन LDO होता है, ठीक है, तो आपको यहां पर भली बात ही दीख रहा होगा, कि यहां से गिनना श्राट करेंगे, 5 इदर हो गया, 10, 11 12, 13, 14, 14 पर देखते हैं कितना बन रहा है, तो मल्टी मीटर तो ही नहीं, कैसे देखेंगे, चलिए, अब देखिए, कितनी वोल्टेज है, 5.6, गलत है, यह कितनी है, 1.7, तो यानि कि हमारी LDO बैट गई है, जिसके वज़े से, अब यह रीजन 35 की खराबी के कारण भी आता है, बट, एक बात कि मैं गारंटी आपको दूँगा, कि यहाँ पर शॉर्ट सर्कृट निकालने के लिए, अगर आप यहाँ पर जमपर लगाते हैं, तो नहीं ढून पाएंगे, इसलिए यह वीडियो बना रहा हूं, कि नॉर्मली जमपर से शॉर्टिंग तो निकल जाती ह है, बट यह कुछ special है, कुछ खास है, इसलिए मैं आपको यह वीडियो बना के दिखा रहा हूं, कोई मुझे बहुत दिल से आत कर रहा है, ठीक है, तो यानि कि अगर आपने समझा कि भाई, पाई, पाई, प्रॉल्लम है, तो हो सकता है कि पाउच निकल जाए, लेकि बन रही है, तो आप यहां पर भी जम पर जोड़ेंगे, तो कुछ गरब नहीं होगा, ज्यादा अगर वल्टेज डाल देते हैं, इंजट कर देते हैं, तो क्या होगा, तीन पाच कैसी कराब हो जाएगी, तीन में लगाएंगे, तो तीन पर भी कुछ वोल्टेज बन रही ह इसलिए प्रोपर शॉर्टिंग नहीं है, तो ऐसे में आप थ्ला सा कन्फ्यूज हो सकते हैं, ठीक है, एक इंफॉर्मिशन सबसे इंपॉर्टन जो अभी मैं देना चाहता हूँ, पंद्रह तारीक तक का ओफर हमारा यह वैलिट था, तो यह खतम हो जाएगा, एक बात यहा और भी काम में थ्ला सा वेस्त हूँ, मैं मोवाल नहीं देख पाता हूँ, दो दो तीन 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 तक, तो जिसने सिर्फ क्वारी किया है, उसके लिए वैलिट रहेगा, जब तक मैं उसे देख कर जवाब नहीं दे दूँ, तो उसके लिए मैं उसको यह ओफर जरूर लेने दूँगा, ठीक है, उसके लिए वैलिट रहेगा, लेकिन अगर आपने फर्स टाइम क्वारी करेंगे अगर आप 15 सिप्टमबर के बाद, तो यह ओफर नहीं मिलेगा आपको, इस बात का ध्यान रहे, इसलिए अगर आपने आज क्वारी कर लिया है, तो मैं अगर माल लीज सेंट आफ है, और यह साल में एक ही बार आता है, और 15 सिप्टमबर, 15 अगस्ट से लेकर के 15 सिप्टमबर तक के लिए वैलिट था, और अब इसकी वैलिटी समाप्त होने को है, और मेरे काल से एक हफता भी नहीं रहा है, और यह खतम हो जाएगा, ठीक है, इसके अंदर 300 वी और user idea password बना के देंगे, जिससे आप video एक साल तक watch कर सकते हैं, ठीक है, अगर आपको फिर इसको watch करना है next year, तो आपको इसके लिए renewal charge पे करना होता है, ठीक है, जिसके अंदर हम case study add करते रहते हैं, तो इसके अंदर क्या-क्या चीज मिलने वाल आपको, पूरी theory है, शुरू पढ़ा ही है, जैसे example के लिए जीनर डायट पढ़ा है, तो जीनर डायट कैसे काम करता है, इसका हमने practical आपको capture करके आपको वो वीडियो मिलेगा, सारे का, फिर इसके बाद जो case study होते है, जैसे भी ये बना रहा हो, तो ये तो अभी आपके लिए free है, ये तो normal case study है, कुछ ऐसे case study होंगे, जो बहुत interesting होते हैं, वहां तक कहुछना approach कैसे लगाते हैं, ठीक है, जैसे माल लिजे, चार signal है, जो एक वोल्द बन रही है, ठीक है, चार signal है, जो एक वोल्द बन रही है, क्यों एक वोल्द बन रही है, किस के विज़े से बन सकती है, उसका solution क्या होगा, जिसे माले लिजे ACo के एक वोल्ड बन रही है, साथ-साथ S5 भी एक वोल्ड बन रही है, और साथ-साथ दो-चार सिगनल, और भी जिसे माले लिजे AC पर्जेंट भी एक वोल्ड बन रही है, तो इस तरह के case study पेड में ही होते हैं, और पेड वो जो लोग rainbow कराते हैं, उन लोग को वो add-on होता रहता है, और जो लोग हमसे वीडियो लेते हैं, वो भी उसको मिल जाते हैं, यहनि एक साल तक तो आपको जितने वीडियो अभी तक मेरे पास हैं, वो सारे मिल जाएंगे, और एक साल के बाद जितने नए वीडियो आएंगे इस बीच में, वो भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है, वो जो rainbow कराते हैं, तो यह validity आपको सिर्फ और सिर्फ 15 September तक ही है, चलिए, अब हम लोग तो case study देख लेते हैं, तो 3-5 खराब हो सकती है, एक reason यहाँ पर यह है, बट, मेरा experience यह है, कि ऐसे में 3-5 खराब नहीं होती है, अब देखते हैं कि change किया है, बिल्कुल change तो नहीं लग रही है, बट, चलिए, जो भी हो, हम यह कह सकते हैं, कि 3-5 अभी खराब नहीं है, इसको कैसे बोलने का तरीका क्या होता है, कि 3-5 क्यों खराब नहीं है, अच्छा, हमें जो voltage चाहिए, वो तो यह चाहिए, कि 3-5 वोल्ट यहाँ पर बननी चाहिए, अगर on हो जाता तो, तो यह on नहीं हुआ है, यह सबसे पहली बात, हाँ, चेंज किया गया, किसी बंदे ने इसको अच्छे तरीके से देखा दी, कि 3-5 बनाने के लिए, कितना मेहनत किया गया है, कि एक तो मॉस्फेट सारी चेंज है, तो पक्का यह भी चेंज हुई होगी, ठीक है, लग नहीं रहा, कि नेक्स टाइम, अगर आपके पास इस तरह का केस आए, तो इसको कैसे फॉल्ट फांडिंग करेंगे, यह आपसे मिस ना हो, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखते रही है, बने रही है, क्योंकि अगर इसको मिस कर दिया, तो फिर आपको भी किसी के पास बेजना ही पड़ेगा, आप भी क्या करेंगे, तीन पांठ change करेंगे, उसकी कुछ Fets चेंज करेंगे, और जाद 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 क्या करेंगे, चार्ging आईसी जैसे इसने चेंज किया है, IO बस बज गई है, तो ठीक है, आयो से भी हो सकता है तो इसको किस तरह से हम एक्जामीन करते हैं तो देखिए मैं थोड़ा सा कुछ एक डाग्राम ऐसा खोलता हूँ जिस पर मैं कुछ लिख पाऊं कोई सब्सक्राइब ले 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 तो मैं नहीं यह तो प्रॉडटेटेड है ठीक है कोई भी डाग्राम नॉर्मार मेरे पास लिखनी के लिए यहां पर कुछ है नहीं, यूजियुली मैं आपके लिए जो केस बनाता हूँ, वो घर से बनाया करता हूँ, और इसमें बहुत खाली पेज होता है, ठीक है, इसलिए मैं इसका देखें, बीच-बीच में, खाली-खाली, बलांकिंग, बल इसके अंदर जो एल्डियो बनती है सबसे पहले तो वो बनेगी तो बीस पिन वाले आर्टेचर में तीन वोल्ट तो पक्का है कि एकदम बनेगी बनेगी पांच सम टाइम आपको मिलेगी जब एस फाइब और एसी ओन बगर आएगी ठीक है इतना तो आप लोग भी जानते हो आप क्या दो करS भी हमें 3 वोल्ट एल्डियो चाहिए जो एल्डियो डिपेंडेंड य नहीं कि इस चीज़ पर यानि यह आपकी जैसे यहां विन आएगी बिन आई और यह निकलेगी इसके लिए कोई रिकॉर्मिट मेंडल नहीं है भ स्पYo şu एन डिशिक में में कि क्या समझाना चाहरा हूं कि कैसे गेस कर सक रहे हैं कि जो है 3-5 को change करने लाइक है या नहीं है या MOSFET change करने लाइक है या नहीं है तो क्या क्यों मारेंगे 3-5 LDO निकलनी थी और इसको कहां कहां जाना था इसको जाना था on-up switch पर तो on-up switch पर तो कुछ खास हो नहीं सकता है एक on-up switch होता है और साथ में जुड़ा होता है यह यह इओ हो गई तो एक प्वांट यह पर जाती है दूसरा जाती है हमारी SMBUS पर तो SMBUS पर एक charging ऐसी होती है यह charging हो गई और यह साथ में लगी वी आयो सेम यहां पर आफिस में वीडियो बनाना चुक्कि यहां पर स्लेट नहीं है मेरे पास चलिए ऐसे दिखा देता हूं समझ लिए भाबनाओं को आप लोग इतना प्यार तो करते हैं ऐसे समझ जाएंगे तो यहां पर चार्जिंग आइसी या जलती यह फिर आयो हो सकती है यह हो गई फिर कहाँ जाती है एक ऑडि Children हो गया तो आप यहीं स्वांट में कुछ ने कुछ प्राड़म हो सकता है यहीं है और कहाँ जाता है तो एसे मजए हो गया फो चर्जिंग आए कल आयो ओड़ी अर्वन सिछ हो गया और टी इन सब चीज़ों के वज़े से तो नहीं रुकावा है, एतना ही confirmation चाहिए, क्या-क्या बताया मैंने, कि LDO खुद भी खराब हो सकता है, इसकी capacitor भी खराब हो सकती है, बट एतनी अच्छी किसमत होती नहीं है, हम लोगों कि एक capacitor छोटा सा खराब मिल जाए, होता क्या है, कि sometime य RTC आपका खराब हो जाता है, तो RTC में खराब होने लाग क्या-क्या चीज़ है, RTC में तो RTC Reset है, RTC S Reset है, यह हो गया, तो इसको आईए हम लोग माना करते हैं कि कहां-कहां कैसे-कैसे चल रहा ही है, तो इसके लिए मैं board view इसका open करता हूँ, तो N, यह है board view इसका 2.0, यह बोल्ट व्यू और इसमें जो हमें voltage बन रही है, यह कहां बन रही है, यहां बन रही है, यहां पर voltage बन रही है, चुकि इसका तो डियाग्राम होता नहीं है, तो इसको कैसे repair करेंगे आप, यह board view से करेंगे आप, तो यह 5V का area इसको नीचे करेंगे, क्योंकि यह बाद में बनती है, तो अभी हम इसको देखते भी नहीं है, सम्टाइम एक साथ भी बन जाती है, ठेक है, वो logic आपको पता नहीं होगा भी, तो यहां पर आपको तीन बोल्ट बन नीच थी, और PSL logic है, नॉर्मरली एक जंपर लगावा है, यहां पर PSL logic जानते हैं, यहां power switch logic होती है, तो यहां पर से 3VA बन जाएगा यह, जैसा कि ASUS में इसका architecture इसी तरह से होता है, कि power on sequence इसका इसी तरह से लिखा जाता है, कि VO होती है, VA बन जाती है, और यह कहां जा रही है, तो यह एतना सारा point है, यह IO के इतने सारे point पर जा रही है, इस पर जा रही है, कुछ areas है जो दिख मैं यहां देखा हूँ, इसको अगर मैं यहां से कार्ट दूँ भी से, या इस area को यहां से कार्ट डालू, यहां से कार्ट देते हैं, यहां से भी से कार्ट देते हैं, तो क्या होगा, कि वो area अलग हो जाएगी, तो हमें पता चल जागा, कि हमारी LED बनी की नहीं, या, दूस कोई भी register बीच में नहीं आती है पहले LDO के लिए बाकी area पर गौर किया जाए तो on-off switch के बीच में एक जहां पर LDO लेता है एक 100 kg की register लगी रहती है SM bus जहां पर लेता है वहाँ पर 2 kg या 4 kg या 10 kg की एक register pull up में होती है तो इन सबसे बहुत जादा असर नहीं पड़ेगा हमें नीचे की voltage काम हो सकती है SM bus की voltage काम हो सकती है अगर खराब है तो बट उपर LDO को रोग दे ऐसा मुम्किन नहीं है कम chances से तो हमारा एक RTC का area ही है जो हाँ पर यह problem आ सकती है क्योंकि वहाँ पर direct LDO पहुंचता है area short हो जाए तो यहां यह क्या करेगा यह तो वाल्टेज को drop करना start कर देगा तो पीछे की voltage को भी drop कर देगा यह यह यानि इसका तो वे ऐसा ही होता न कि आनाड है और इधर cathode है और यह क्या करेगा इधर की जो वाल्टेज आ रही होगी श& caseink करा रहा होगा Ground में और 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 मांग रहा होगा अब इसके पास खितम हो गगा यह लिए यह कम हो जाएगा तो एक reason यहनभी हो सकता है RTC, ठीक है, R से हम पहले पहुंच गए यहाँ पर, उसके बाद 3 वोल्ड VA से यहाँ पर एक 0 ओम का लगावा है, जनरली कोई बीच में बड़ी ओम की रेजिटर नहीं देखी है, LDO के साथ, यानि जब RTC में कनवर्ट होगा, डायोट के पहले 0 लगा दिया है, तो 0 ओम की अगर इस एरिया में शॉर्टिंग होती है, तो आपको क्या होता है, ज्यादा चांसे, यानि 98% माल लीजिए, 98% चांसे है कि अगर RTC का यह एरिया शॉर्ट बोला, तो PCS चली जाती है, यह हम लोगों ने तज़रुबा किया है, कि अगर आपका डायोट का ओर एरिया, अग गई है, तो इसके अंदर तो SOC structure है, तो यानि यह यहां जा रहा है, यह अकिला एक बिंदी जो है, विचारा पूरे बोर्ड को लेड़ हुएगा, ठीक है, तो हो सकता है कि CPU भी चला गया हो, तो हम customer को क्या estimate देने वाले हैं, कि यह 1200 रुपे में होने लाइक है, या फिर CPU का estimate देंगे, क्योंकि यह CPU भी available है मेरे पास, तो CPU भी लगा देंगे, तो पहले यहां तो यह confirm कर लेते हैं, power off कर देते हैं, और यह confirm कर लेते हैं, कि क्या मेरा यह area short है, तभी तो मुझे LDO की सही से 3V और 5V नहीं मेल रही है, तो इसको पीपक कर लेते हैं, और चेक करते हैं, क तो आपको भी देखना चाहिए, हाँ, 14 Ohm आ रही है, देखिए, यह इस तरफ जो आ रही थी, 0 Ohm लगावा है, 0 Ohm से LDO विचारा 3V इदर आया, इदर से आया, अब 3V, यह तो ground ही है, करीब, 14 Ohm तो मतलब ground ही कहेंगे, open होना चाहिए था, अब यह 3V इस तरफ से इस तरफ आ करके, sink हो रही है, तो अब इसे मांगती जा रही है, अब LDO की भी तो capability है, कि कुछ certain current ही होता है, उसके अंदर, वो sink हो जा रही है, तो वो फिर क्या करेगी, अब बचा नहीं current, तो क्या बचा, voltage, voltage को चूस रहा है वो, तो voltage जो चूस रह जाएगा, कि जैसे मैं इसको निकालता हूँ, उसके बाद अगर 3-5 का area रही होगा, तो आपको दिखा देगा, कि हाँ 3-5 बन चुका है, नहीं तो आप लड़ते बढ़ते रहेंगे, इस तरफ का area diode का shorting है, और आप इधर jumper मार के नहीं पता कर पाएंगे, ठीक है, तो यहा यह हमने निकाल दिया diode, अब on करते हैं, तो अब load ठीक लेने लगाई है, अब जब load ठीक ले रहा है, तो अब हम देखेंगे, कि क्या हमारी LDO ठीक हो गई, तो 5 volt चेक कर लेते पहले, तो 5 volt अब proper बन गया, 3 volt देखते हैं, 3.3 volt भी proper बन गया, तो यानि हमें एक बात तो यहाँ पर यह तैह हो गई, कि इस वाली shorting को आप inject करकर के नहीं पता कर सकते हैं, जिस बंदे ने ये board भेजा है, ये बात तो मेरे ख्याल से जब इतना चीज़ चेंज कर रहा है, उसे भी पता है कि क्या ढूंड रहा है वो, तो इस, इसकी जानकारी तो होगी, और ये shorting निकालने की कोशिश भी की गए होगी, बट निकलेगा नहीं, आप भी try करिएगा इसको logically निकालेंगे, आप कैसे निकालेंगे, आपको पता है कि direct कहां जाती है और indirect कहां जाती है, ये indirect area है, जहाँ पर shorting है, और ये सारा असर पढ़ रहा था उस डायरेट के वैसे, डायरेट ओट में short है, और in का current कीच रहा है, तो ये shorting तो निकलेगा नहीं, यानि inject कर न frequency area भी, ये देखिए, तो तीन पांच भी हमें मिल गई, यानि जो area सही है, उसको ही सही करने की कोशिश की जा रही है, ऐसी गलती नहीं करनी है, ठीक है, कि जो area already सही है, ये तो सही है न, अभी तो problem था, ये सही है और इसी को सही किया जा रहा है, ऐसा भी कहीं repairing होता है, ठीक कि थोड़ा सा आपको, अपने आपको improve करनी की जरूरत है, चलिए, बहराल आप लोग बहुत अच्छा सीख रहे हैं, बहुत अच्छे ते काम कर रहे हैं, और अगर मैं उसमें थोड़ा सा help कर दे रहा हूं आप लोगों की, बहुत सारा comment भी देख करके तो ऐसा दिल garden garden हो ज कारिया है, तो 3-5 हमें मिल चुकी है, अब वो area चुकी देखिए, वहाँ पर एक उसके बारे में थोड़ा समय अडवांस है, एक DCP RTC होता है, यहनो decoupling RTC होता है, एक capacitor लगी होती है power section में, अब सोची कि कितना percent चांस है कि RTC का सारा point जा रहा है PCH के अंदर, और out side में सिर्फ एक अकेली capacitor है, जो खराब होने की possibility होती है, तो देखें कि कितनी अच्छी किस्मत है, तो हम क्या करेंगे, चेक करेंगे, कहां कहां जा रहा है, तो हम out में जैसे डूनते हैं, तो यह R है, R नहीं खराब होगा, R कैसे खराब हो जाएगा, जैस इस point पर, तो इस point पर shotting आएगी, तब तो PCH के अंदर, तो होता होना क्या चाहिए था, तो यह voltage बननी चाहिए थी, यह area short अभी नहीं है, नहीं यह area short है, कैपेस्टर कहीं पर दिख रहा है, वो देखना है, क्योंकि अगर register के किस तरफ shotting आएगी, अगर मालीजी CPU इस की तो voltage बनी चाहिए थी न, इसलिए तो 20 किलो हम लगा रहता है, कि आपको वो उस तरफ रोग देगा, उदर voltage नहीं जाने देगा, ठीक है, अभी कल ही मेरे पास G07 EP के वाला बोडा है था, उसमें, यही प्रब्लम आ रही थी कि इस तरफ voltage आई नहीं दा, CPU short थी RTC के पक्राला कैपिश्टर आप पहले आपको देखाएं, तो बोड़री बतां साफ सकसरण लग रहे हैं, यह देख थ्रथा कारबन दीखा, यह तो वही है, यह 1-2, match कर लिजए, 1-2, यह भी कैपिश्टर, यह भी कैपिश्टर, यह है न, हिज तोड़ा छोड़ा कर लेते हैं है मैंच कर लीजरे यही चीज है इसके बगल वेग क्षड़ावा है कैपिस्टर यही कैपिस्टर है और इसकी वैलिय्ट च्रते हैं कि कितना हो मारी है تو बहुत अच्छी किस्मत होगी अच्छा कुछ करम करते होंगे तो उसका बहुत सारे केसों में देखा है मैंने कि आर्टीसी ही खराब हो जाती है यह कैपिस्टर भी बोल रहा होता है बट कभी कबाल लग के लिए ऐसा होता है मेरा मकसद तो यह नहीं था कि सॉलूशन देखा हूं आपको नॉर्मली मकसद क्या था कि एक ऐसी शॉटिंग भी होगी ज अब यह ठीक हो जाए तो अच्छी बात है नहीं हो तो कस्टमर को देंगे स्टिमेट सीप्यू का तब नहीं क्यों नहीं तो गंजाइस नहीं रखता हूं में कि नहीं होगा हो कोशिस रहेगी जो चीज अविलेबल है जैसे इसका प्रोसेसर है तो हो जाएगा और ज्यादा ते रही है क्या है यह दो बहुत आ रही है यह साइट तो जीरो है मेरे काल से यही खराब है तोड़े क्या तोड़े ही देते हैं लगाना ही पड़ेगा इसलिए ऐसा करते हैं तोट भी नहीं रहा है तोड़ी है देखें कैसा तोटा थेक हड़ गई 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 हड़ तो मुझे लगता कि यह ठीक हो जाएगा मतलब बिना किसी जतन के कम ही खर्चे में कस्टमर का विचारे का हो जाएगा नहीं तो हार टैक की नावत पड़ जाती है सीप्यू उगर का जन्नाम सुन करके कस्टमर की कैप्रिष्टर यहां पर लगाना बहुत जरूरी है नहीं तो इससे ऐसी इसी प्रॉब्लम आएगी कि आप सोच भी नहीं सकते हैं ठीक है तो अब जरा वैल्यू हम मेजर कर लेते हैं कि अब वैल्यू आ कितनी लिए इसकी असी किलो ओम ठीक है एक एरिया और मुझे लग रहा है जो पहले दिग गया था मुझे वो है यह बैटरी का एरिया बैटरी बी-प्लस मेगा ओम मार यह पता नहीं यह क्या है कारवन है इतना सा थोड़ा सा भी पानी गया होगा यानि आप सोचे कि कितना सा पानी गया होगा कि एक एरिया सिर्फ एक कैपिस्टर वो भी RTC का कैपिस्टर सड़ा है ठीक जिसके विज़े से बोर्ड में प्रॉब्लम आई है और बोर्ड असम से चलता फिरता यहां तक आ गया चलिए शॉट तो नहीं है यह तो कंफर्म होगे मैंने अच्छे तरीके से चेक कर लिया है बस कलिकारवन है आने वाले दिन में हो सकता है यह भी सड़ज है तो उसके लिए सिलिकॉन बगर लगा देंगे तो अब जरा एक बार बाद में मैं लगा लूँगा वह आपका कंडिशन देखते हैं कि क्या यह अन होता है या नहीं शॉटिंग हटी है कि नहीं तो अभी तो सेम कंडिशन रहेगा मुझे अर्टिसी लगाना पड़ेगा यानि एक चीज़ तो तैह हुई कि ऐसी भी शॉटिंग आ सकती है तो यह वारा लगा लेती है ना तभी हमारा पत और कमाल की बात यह है कि आर्टिसी की यह डायड भी निकाल के देखी जा चुकी है ठीक है जहां से आया था उन्होंने देखी है यह काफी अच्छा काम कर रहे हैं पता नहीं यह किवें कर पाए या उनको यह बात पता नहीं होगा कि क्या हो सकता है posalthy आर्टिसी के एरिया है संब्हुतर देखे लॉजिक से काम कारें कि क्यािओ क्या चीज का लो अगर आपको रिक्वार्मेंट सारी पता होती है कि क्या क्या चीज और क्यूं चाहिए होता है तो फिर आराम से रिपेर करेंगे आप ठीक है अब मैं पावर लगा रहा हूं और कर रहा हूं अभी मैं फिर मोवाइल से बना के दिखाऊंगा कि क्या कंडिशन होगी है पर यहां से देख लेते हैं बोड अन हुआ अफ हो गया ऐसा क्यों हो रहा हूं भाई वल्टेज बनी वल्टेज 3.3 वोल्ट आटी सीवा बन चुकी है और आन क्यूं नहीं हुआ अपने अपन नहीं होता है क्या कहां होता है अन अफ स्विच यह है अन अफ स्विच अन करते हैं देखिए सब कुछ ठीक है बट अन होनी के कोशिश कर रहा है और अन नहीं हो पा रहा है तो मैं वो कैपिस्टर लगाता हूं ठीक है तो कैपिस्टर कहीं कहीं पर बहुत ज़्यादा जरूरी होती है पावर अरिया पर नहीं लगाएंगे ग्लिच आजाएगा रिपल आजाएगी जिसके कारण कैपिस्टर को लोग इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं जो की गलत बात है क्यूंकि जितना इंपॉर्टेंट रिजिटर होता है उससे कहीं गुना मुझे लगता है जाधा इंपॉर्टेंस के ये बात मैं पहले भी बहुत बार आप लोगों को बता चुका हूं और आपने भी ये बात तजरुबा कर लिया होगा तो कैपिस्टर भी लग गया अब देखते हैं अन करके अन हुआ ओफ हो गया अन हुआ देखा एक कैपिस्टर के वज़े से फिर ये रुका पड़ाता है तो अन हुआ तो कोई इंडिकेशन बगार है रैम बगार एक लगी भी है अब नीचे तो नहीं हुआ बाइस तो नहीं कर दिया बंदे ने इसी बात कर डर रहता है ठीक है नहीं किया है अब मैं आपको चेक कराता हूं यह भी लेकिन अन हो करके आफ हो रहा है क्या चेक करा रहा हूं इदर की जो कोई वगरे की बोल्टेज होती है 0.8 अफ टेक कुछ बन रहा है आफ हो जा रहा है तो आफ होने की रीजन कुछ और भी हो सकती है इदर क्या है बारा वोल्ट बारा वोल्ट यह रैम इस कॉईल पर बारा वोल्ट कैसे बन रहा है अचा ठीक है इसमें जो न एच्टी बी नहीं है यह अभी पता चल जाएगा जो आपकी हाई ड्राइव है कोई से भी तो आन हो रहा है और आफ हो जा रहा है यह कंडिशन अभी रुकी है अभी अन करता हूं अन हो गया और करीब 197 पहले भी शॉर्टिंग में देखे खास बात है कि शॉर्टिंग में भी पहले इतना ही ले रहा था और डिफ्रेंस क्या है कि पहले ओवर्लोड हो रहा था अभी क्या है वही 190 और 180 के करीब ले रहा है बट डिफ्रेंस क्या मिल रहा है मुझे लग रहा है इसकी रैम खराब है तो डिफ्रेंस मुझे यह मिल रहा है कि इस बार प्रोपर अन है मैं अपनी लगाता हूं डिडियर 3L है और अनो के आफ़वा फिर अनो का क्या अनो हुआ 178 मिली एंपेर है लोड आगे पीछे नहीं जा रहा हूं तो अभी और इसमें चेक करेंगे अभी इसमें और चेक करेंगे कि और क्या-क्या इसमें हमें बसता है तो जो भी फानल होता है मैं आपको सॉलुशन जरूर देखे जाओंगे कि इसमें करने वाला क्या हूं में ठीक है तो जो भी सॉलुशन निकल रहा भी मैं इसको देख लेता हूं उसके बाद मैं आपको डिस्प्ले चेक करा देता हूं अभी तक तो ऑन हो रहा है आफ हो जा रहा है तो दोस्तों जैसा कि मैंने अभी दिखाया आपको फिर मैंने कुछ नहीं किया वह डिस्प्ले आ चुका था जो मैं बता रहा हूं कि वह रुख जा रहा है री स्टार्ट पर नहीं हो रहा था दोबारा फिर रुख गया था मुझे यहां से देखके पावर सप्लाय को ऐसा लगा कि शायद जितना नॉर यह हो रहा था जो मैं आपको बता रहा था बार बार भार री स्टार्ट रहा है यह सो रहा था टेक है अभी आप ओन करना होगा यह पीछे आन-off बटन है इसके मैं यहां से on कर रहा हूं तो आप देखके रही है यहां यह on किया तो देखिए बस थोड़ा सा fluctuate हुआ हलका सा और आप देख सकते हैं इतना ही देख पाएंगे हम लोग बागी तो कुछ आया नहीं मेरे पास इतना ही बोड आया है तो डिस्प्ले यहां आ चुका है आद देखिए लोड जो कि डूएल आपको आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और जैसा कि मैंने आपको सारा चीज इंफर्मेशन दे दिया है कि यह ओफर के बारे में मैं एक बार फिर से बता देता हूं कि यह 15 सेप्टेंबर तक ही वैलीड रहेगा इसलिए आप लोग कोई भी इंक्वारी करते हैं अगर 15 सेप्टेंबर के पहले तो आपके लिए वो ओफर वैलीड रहेगा ठीक है अगर 15 सेप्टेंबर के बात करते हैं तो वैलीड नहीं होगा तो अगर आपको लगता है कि अभी आप confidence feel नहीं कर रहे हैं laptop repairing में तो आपको तो जरूर करना चाहिए क्योंकि यह offer साल में एक वार आता है और काफी budget में है इसलिए इसको आप जरूर अभी effort कर सकते हैं बाद में बले नहीं कर पाए ठीक है और जहां तक रही कि जो फीस की बात आपकी अगर आप repair करते हैं बोर्ड और जो आपसे नहीं होता है तो आप हम लोग से इतना पैसे तो मैं आपको निकाल कर देदूँगा ठीक है वह सूथ समय निकाल कर दूँगा अगर आप हमसे repair कर guidance है मुझे अपने जो course पर इसलिए कोशिस ये करिए कि अगर आप सीख रहे हैं तो आप खुद से repair करिए मेरे पास पर मत भेजिए ठीक है लेकिन जो चीज नहीं हो पा रहा है तो मैं भी जैसे जो मेरे student भेजते हैं बोर्ड हमारे पास तो उसको मैं लिख के भेज देता कि क्या क्या मैंने किया है और यह इस तरह प्रॉडम दुवारा नहीं आना चाहिए ठीक है तो चली मिलते हैं अगले case study में thank you guys thank you for watching this video